हे दोस्तों, welcome है आपका फैंटेसी एक्सपर्ट न्यूज़ के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। सबसे पहले कॉन्ग्रेचुलेट जिन्होंने मेरा थंबनेल देखा था वीडियो का और वीडियो एनालिसिस लास्ट वाला पूरा फॉलो किया था। तो मैंने एक चीज़ आपको बोली थी और थंबनेल पे अच्छे खासा था मेंशन किया था कि एक बॉलर जो होगी वो 70 पॉइंट्स देने वाली और एंडी क्लर्क जो कि हमारी सबसे बड़ी ट्रंप प्लेयर आप लोग कह सकते हैं वो थी, और हमने अपनी टीम्स के अंदर भी उसको पिक किया था लास्ट वीडियो अगर आपने पूरा फॉलो किया था तो उसने 80 प्लस पॉइंट दिए। तो इस वीडियो में भी ऐसा प्लेयर मैं आपके लिए बताने वाला हूं जिसको आप लोग अगर पिक करते हैं, स्पेशली इन मेगा कॉन्टेस्ट आप लोग इंक्लूड करते हैं अपनी Team के अंदर, तो वो आपको बहुत ज़्यादा पॉइंट्स दिला सकता है। ठीक है, तो मैचअप्स आपको सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो फॉलो करने चाहिए। प्लस ये मैच जहाँ हो रहा है ना बेलेरिव ओवल Hobart, तो इसकी Pitch Report को ध्यान में रख के भी आपको Team बनानी पड़ेगी। तो दो तीन चार कॉम्बिनेशन हम लोग देखेंगे कैसे बन पाते हैं। फिलहाल 15 नंबर मैच है और Hobart के होम वेन्यू पे है, जहाँ पर अपना पहला मैच जो है Hobart ने विन किया था against the Sydney Thunder women's. Bellerive Hobart में वैसे देखा जाए चेजिंग करना Team प्रीफर करती है। 24 time batting first bowling chasing team ने विन किया है और डिफेंड करने वाली Team यानी जिसने बैट फर्स्ट किया है उसने 18 टाइम्स विन किया है। तो चेजिंग Team को थोड़ा एडवांटेज यहाँ पर रहता है। पेस वर्सेस स्पिन की बात करते हैं, लास्ट जो 10 मैचेस विमेंस के मैचेस यहाँ पर हुए हैं 120 विकेट्स टोटली डाउन हुए हैं। उसमें 70 विकेट्स जो निकाले हैं वो स्पिनर्स ने निकाले हैं और 50 विकेट्स जो मिले हैं वो पेसर्स को मिले हैं। That means ये क्लियर एविडेंस है कि यहाँ पर स्पिनर्स ज़्यादा डोमिनेट करते हैं एज कंपेयर टू पेसर, जो कि मैंने अपनी पास वाली वीडियो में बताया था। हर एक पिच का मैं आपको अलग अलग बताता रहता हूँ एनालिसिस, इसीलिए अगेन हम लोग चलते हैं अपनी कहाँ पर एक्सेल शीट की तरफ, जहाँ पर हमेशा की तरह मैं आपको कुछ चीज़ें डिटेल में बताता हूँ। देखिए स्कोर यहाँ पर बनता है, ऐसा भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा लो बनेगा, लेकिन बहुत ज़्यादा लो वाले टोटल भी बने, लाइक 120, फिर यहाँ से 80, फिर यहाँ से 121, फिर यहाँ से 133, तो इस तरीके के टोटल बने हैं। तो हम लोग मान के चल रहे हैं एवरेज टोटल जो है 123 से लेके 145 के अराउंड होना चाहिए, है ना। 123 से लेके वो 135 के अराउंड होना चाहिए। इतना जो है वो एवरेज टोटल हम लोग मान सकते हैं कि इतना टोटल यहाँ पर बन सकता है। ज़्यादा से ज़्यादा मुझे लगता है 155 के आसपास टोटल बनेगा, उससे ज़्यादा टोटल बना पड़ा एसी विकेट पे जहाँ पर स्पिनर्स भी अच्छा कर रहे हैं और पेसर्स के लिए उतनी ज़्यादा मदद नहीं है, तो मेरे ख्याल से स्कोर ज़्यादा नहीं बनेगा। थोड़ा स्लोअर आउटफील्ड भी यहाँ का Hobart में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। लेकिन 2023 का भी मैं आपको बता देता हूँ क्या होता है, Hobart ने 212 बना दिए थे, ठीक है। और विकेट्स की हम लोग अगर बात करते हैं तो स्पिनर्स यहाँ पर थोड़ा अच्छा कर जाते हैं, ठीक है। तो 155 तक मैं स्कोर मान के चल रहा हूँ और विकेट्स जो है वो स्पिनर्स को ज़्यादा मिलेंगे। तो टीम्स आपको कैसे बिल्ड करनी है ये हम लोग आगे टीम्स क्रिएट करेंगे तब हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। ये थी हमारी Pitch Report जो कि आपको ध्यान रखनी चाहिए। आ, मैं यहाँ से अब बात करता हूँ नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। Telegram से जुड़िएगा क्योंकि अगर फाइनलाइज अपडेट मुझे कुछ देने होंगे, क्योंकि अभी तक क्या हुआ है, जैसे ये तो पिच है, पिच के फोटोज आप लोग देख लीजिए।
पिच कुछ ऐसी थी लास्ट जो पहला मैच था, थोड़ी बहुत हल्की फुल्की आपको ग्रास देखने को मिलेगी, ड्राई ग्रास जिसको कह सकते हैं वो आपको देखने को मिलेगी। तो उतना ज़्यादा मोमेंट एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हम लोग, मान सकते हैं इनिशियल जो स्टार्ट रहेगा उसमें हो सकता है थोड़ी बहुत मूवमेंट देखने को मिल जाए, ठीक है, ये ध्यान रखना है। और ट्रेडिंग जरूर प्ले करनी है आपको, रील इलेवन पे डाउनलोड कर लीजिएगा, fantasy hundred refer code use करके आप लोग ट्रेडिंग प्ले कर सकते हैं। मैं यहाँ पर न्यूज़ की सबसे पहले बात कर रहा हूँ, है ना। सिडनी सिक्सर्स ने अपना क्या किया, थर्टीन मेंबर का अनचेंज स्क्वाड अनाउंस किया है, तो सेम स्क्वाड है, लेकिन Hobart की तरफ से अभी तक स्क्वाड अपडेटेड स्क्वाड नहीं आया है। प्लस हेलीले सिल्वर होम्स जो कि आउट हो चुकी है पूरे डब्ल्यू बी एल से, अब इनका रिप्लेसमेंट प्लेयर इन्होंने अनाउंस नहीं किया। अगर कोई अनाउंस करती है स्क्वाड में तो मैं आपको Telegram पे अपडेट दूंगा, क्योंकि अभी तक इन्होंने अपडेट नहीं दिया है। जो भी अनाउंसमेंट होगा, अगर वो कल प्लेयर प्लेइंग इलेवन में खेल जाता है तो इसमें मेरा डिफॉल्ट नहीं रहूँगा मैं, क्योंकि अभी तक स्क्वाड अनाउंसमेंट हुआ नहीं और मैं चाहता हूँ कि वीडियो एनालिसिस आपको पहले दे दूँ। Hobart हरिकेन्स और सिडनी सिक्सर्स में हमेशा फेवरेबल रही है भैया सिडनी सिक्सर्स, 18 मैचेस विन किए 20 में से, और जो दो ही मैचेस विन किए Hobart हरिकेन्स की Team ने। इस वेन्यू पे भी, Hobart के होम वेन्यू पे भी सिडनी सिक्सर्स वीमेंस ने डोमिनेट किया है। वहीं Hobart की लाइनअप में कोई चेंजेस नहीं होना चाहिए, सेम प्लेइंग इलेवन के साथ में ही खेलनी चाहिए। अगर एक डिफरेंशियल पिक, चलो वो हम लोग मैचअप्स के अंदर ही देखेंगे। आ, तो ये इनकी प्लेइंग इलेवन थी। लास्ट मैच में क्या होता है, एमी स्मिथ को Team ने जो है वो बैक किया था अपने प्लेइंग इलेवन के अंदर। बाकी रज जॉन्स्टन और जॉय कुकी जो आपको बेंच पे नजर आएंगे। जॉन्स्टन को मौका देना चाहिए क्योंकि टी ट्वेंटी स्प्रिंग में बहुत अच्छी ये प्ले किया था और कुकी ने भी ठीक ठाक बॉलिंग किया था। तो मेरे ख्याल से जॉन्स्टन ऐसी प्लेयर है जिनको प्लेइंग इलेवन के अंदर जगह बना लेनी चाहिए, वो सवेली के प्लेस पे Team को लाना चाहिए, ठीक है। पावर प्ले में कैदिन ब्राइजे स्टार्ट कर रही हैं निकोला केरी के साथ में, हीदर ग्राहम, लॉरेन स्मिथ, फिर यहाँ से निकोला केरी हैं, हीदर ग्राहम और क्लोए ट्रॉयन और मॉली स्टर्नो जो कि डेथ फेज में बॉलिंग करी। अब लास्ट मैच में हुआ क्या था, 1.23 बॉल ही इन्होंने किया था, 1.4 कह रहा हूँ मॉली स्टर्नो ने। तो काफ़ी लोग ये समझेंगे कि डेथ में बॉलिंग नहीं डालेगी, लेकिन ये ऐसी बॉलर है जो डेथ में बॉलिंग डाल जाती है और इनके लिए विकेट टेकर बॉलर है। तो यहाँ से केरी, हीदर ग्राहम, क्लोए ट्रॉयन और मॉली स्टर्नो, ये सारे डिफॉल्ट चॉइस हो जाते हैं, इनको अवॉइड हम लोग नहीं कर सकते। काफ़ी लोग अवॉइड करेंगे स्टर्नो को, लेकिन आपको बैक करना चाहिए अपनी Team में। मेन स्पिनर है इनकी Team की, तो स्टर्नो आपकी Team में होनी चाहिए। पहली ये जो है प्लेयर जिनकी सिलेक्शन कम होगी, ठीक है, मॉली स्टर्नो। सिडनी सिक्सर्स की बात करते हैं, कैप्टन पेरी ओपन करी है एलिसा हीली के साथ में, सारा ब्राइस है, एश गार्डनर, होली आर्मिटेज, एलिजा हंटर है, मलेशियन मलेशिया की क्रिकेटर है, सोफी एक्लिस्टन है, मैटलिन ब्राउन है, कॉटनी ग्रेस सिपल है, काउमी ब्रे और लॉरेन जिटल। अब लास्ट मैच में हुआ क्या था कि ये कॉटनी ग्रेस सिपल जो है वो बॉलिंग ही नहीं किया था और केवल पांच बॉलर के साथ में ही Team ने प्ले किया था, जिसमें पेरी ने बॉलिंग किया था, गार्डनर थी, एक्लिस्टन थी तीन और लॉरेन चीटल और ब्रे के साथ में बॉलिंग कराया था। तो अब ग्रेस सिपल है जिनको काफ़ी लोग क्या करेंगे, अवॉइड करने का ट्राई करेंगे, लेकिन कभी भी बॉलिंग डाल सकती है। तो ऐसा नहीं है कि आपको अवॉइड करना है, हमें फेवर करते हुए Team बनानी पड़ेगी। एक Team बनेगी सिडनी सिक्सर्स के फेवर में और एक कॉम्बिनेशन हमारे बनेंगे जो है वो बैलेंस्ड कॉम्बिनेशन है। कैसे बनेंगे और अवॉइड किसको करना है, सबसे पहली चीज़ देखो, नंबर चार तक में से आप लोग रिस्क लेना चाहें तो हीली के ऊपर रिस्क ले सकते हैं अवॉइड करने का, लेकिन लास्ट मैच में चार ही रन बनाए थे, इस मैच में बैक कर जाएगी, प्लस कैचेस पॉइंट कैचेस के पॉइंट दिला सकती हैं। तो हीली वाइल चेजिंग में पेरी हीली इनको अवॉइड नहीं करना है। अगर चेज कर रही है Team तो टॉप फोर आप लोग पूरा अपनी Team में कवर कर सकते हैं, इंक्लूडिंग डैनी व्याट, ठीक है। फिर उस कंडीशन में लिजिली को आपको अवॉइड करना रहेगा। कैसे करना है मैं आपको बताऊंगा, फिलहाल आप लोग ये देख लीजिए। इनके लिए मैथिल्डा कार्मिचल और कैट पहले आपको नजर आएंगी कहाँ पे, आ, बेंच के ऊपर। अब ये चाहे तो किसके प्लेस पे ला सकते हैं, आ, हंटर के प्लेस पे अगर लाना चाहे तो, होली आर्मचेज के प्लेस पे लाना चाहे तो ये ला सकती हैं। दो ऑप्शन है बैटर के बैटर के अंदर, बट मुझे लगता है सेम प्लेइंग इलेवन ही रहनी चाहिए। पावर प्ले में चीटल अगेन इंपॉर्टेंट रहेगी, लेफ्ट आर्म बॉलर है, भले ही पिटाई होती है इनकी लेकिन मस्ट होंगी, अवॉइड नहीं करना चाहिए। सोफी एक्लिस्टन, गार्डनर और एलिसा पेरी। एक्लिस्टन ऐसी प्लेयर होगी जिसमें से मुझे लगता है जो पहले परसेंटेज इनका 80% अबव जा रहा था सिलेक्शन का पहले मैच में, उसके बाद में इनको विकेट्स नहीं मिल रहे थे, तो उसकी वजह से इनका इनका परसेंटेज डाउन होगा। और इनके मैचअप्स अगेंस्ट जो Hobart हरिकेन्स के जो प्लेयर्स हैं उनके अगेंस्ट में काफ़ी बेटर है। तो कल के मैच में अगर आप लोग कैप्टन केरी को पेरी को कर रहे हैं या फिर कैप्टन केरी को कर रहे हैं या गार्डनर के जा रहे हैं, तीन आपके पास में ऑप्शन है। फोर्थ में मान लीजिए आप, आपके पास में ग्राहम है, लेकिन अगर कोई फिफ्थ ऑप्शन जो सबसे बेस्ट हो सकता है as a vice captain Ecclestone while bowling for Sydney Sixers, आप लोग इसके साथ में जा सकते हैं। सबसे बड़ी डिफरेंशियल पिक होगी कल के मैच में। काफ़ी लोग इनको ड्रॉप करने का रिस्क भी लेंगे, अगर वो मेगा कॉन्टेस्ट खेलेंगे अपोजिशंस तो आपको ड्रॉप करते हुए भी दिखेंगे, लेकिन एक्लिस्टन को अवॉइड मत कीजिएगा, इनके मैचअप्स काफ़ी अच्छे हैं, ठीक है। बाकी आप लोग देख लीजिए कौन कहाँ पे बॉलिंग फेस बॉलिंग जो है वो कर रहा है। फॉर्म की बात करते हैं, फॉर्म किसकी कैसी चल रही है। लीजेली ठीक ठाक फॉर्म में चल रही है। डेनी व्याट ये भी ठीक ठाक फॉर्म है, लास्ट मैच में ज़्यादा स्कोर नहीं कर पाई थी। लीजेली अगर हम लोग सिडनी सिक्सर्स के फेवर में Team बना रहे हैं कि वो सक्सेसफुल चेज करेगी या सक्सेसफुल डिफेंड करेगी इसको, तो आप लोग क्या कर सकते हैं, लीजेली को अवॉइड कर सकते हैं। लाइक कैसे, चेज करने आई Team और कम कम ही टोटल रहा Hobart हरिकेन का 120 130 के अराउंड, तो फिर आप लोग क्या कर सकते हैं, ली को अपनी Team से अवॉइड कर सकते हैं और व्याट को अपनी Team में बैक कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि व्याट ज़्यादा स्पिन के अगेंस्ट में परेशान नजर नहीं आएगी आपको, ठीक है। उसके बाद में एलिसे विलानी है, कैप्टनसी कर रही Team की, लेकिन फॉर्म थोड़ा गड़बड़ ही चल रहा है इनका, तो देख लीजिएगा विराट विलानी में से किसको रखना है आपको। निकोला केरी को हम प्रेफर करेंगे। कैथरीन ब्राइसे एक बड़ी गेम चेंजर पिक हो सकती है क्योंकि पावर प्ले में बॉलिंग लेकर ही आ रही है, तो इसीलिए अगर सिडनी सिक्सर चेजिंग में हम लोग फेवर में Team बनाएं तो कैथरीन ब्राइसे जो कि पावर प्ले की बॉलर होगी, एक आध विकेट भी अगर इनको मिल जाता है पावर प्ले में लाइक हीली का, तो फिर हमारे लिए ये ट्वेंटी फाइव पॉइंट तो वो दिलाई देगी, ट्वेंटी नाइन पॉइंट्स के आराम आराम से आपको दिला देगी, तो मस्ट हो जाएगी। Hobart हरिकेन बैट फर्स्ट करती है तब। और यहाँ से हीदा ग्राम मस्ट होगी, क्लोए ट्रोयन मस्ट है, जॉन्स्टन खेलती है तो देखते हैं इंक्लूड कैसे कर सकेंगे, रखना चाहिए अगर खेलती है तो बैटिंग फर्स्ट करेगी Hobart. स्टर्नो की बात करते हैं, हिस्टर्नो विकेट टेकर बॉलर है, लास्ट मैच में भले ही विकेट नहीं मिला हो, लेकिन उससे पहले देखिए विकेटलेस दो ही बार विकेटलेस गई है, बाकी विकेटलेस नहीं गई, तो ये मस्ट होंगी, इनको अवॉइड नहीं करना है। लॉरेन स्मिथ रिस्क ले सकते हैं अवॉइड करने का, कुकी अवॉइड कर सकते हैं अगर खेलती भी हैं तो। सेविले तो इग्नोर करना है, कैली विल्सन नहीं है स्क्वाड में, बैट्स अभी तक नहीं है, होम्स तो बाहर है, एमी स्मिथ को लेग ब्रेक बॉलर है, अवॉइड कर सकते हैं। और ट्रेंडमैन का अभी तक फिटनेस का कंसर्न है, इसीलिए मुझे नहीं लगता स्क्वाड में भी ये आएगी। पेरी की बात करते हैं, पेरी मस्ट है, सारा ब्राइजे रखना चाहिए, चेज करिए Team तो इनको कंसीडर कर सकते हैं अपनी Team में, और बैटिंग फर्स्ट में भी कंसीडर किया जा सकता है। लास्ट मैच में फोर ही रन का कॉन्ट्रीब्यूशन था, लेकिन रख रखा जा सकता है, हीटिंग है, हीटर प्लेयर है स्कॉटलैंड की। एश गार्डनर है, मस्ट होगी, आर्मिटेज, कार्मिशल, केट पहले तीनों अवॉइड कर सकते हैं, एक्लिस्टन मस्ट है, और यहाँ से लॉरेन चीटल को रखा जा सकता है, और कॉटनी ग्रेस सिपल रखना पड़ेगा, लास्ट मैच में तो बॉलिंग ही इनसे नहीं करवाया था, ठीक है। और बाकी यहाँ से कौन सा प्लेयर है, बंस वगैरह आएंगी तो हम लोग रखेंगे, और एलिसा हीली है जो कि मस्ट होगी। हम लोग चलते हैं सीधा मैचअप्स की तरफ, जो कि ज़्यादा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पेरी और एलिसा हीली दोनों में से एक ही प्लेयर पे रिस्क लिया जा सकता है, वो हीली को अवॉइड करने का, बाकी पेरी तो मस्ट होगी, तो मैचअप्स को ध्यान में आपको नहीं देना है। एच गार्डनर और सारा ब्राइजे चेज कर रही Team तो सारा ब्राइजे मस्ट होगी, और बैटिंग फर्स्ट में भी आप लोग ब्राइजे को इंक्लूड कर सकते हैं क्योंकि हेल्दी स्ट्राइक रेट से प्ले करती है। और होली आर्मचेज अवॉइड करना है, एक्लिस्टन मस्ट होगी, किसी भी हाल में ड्रॉप नहीं करना है, आ, दोनों को अवॉइड कर सकते हैं इनको। लीजेली और डैनी वैट, अब देखो लीजेली जो है ना वो स्पिन की बहुत अच्छी प्लेयर है, एश गार्डनर को बहुत अच्छे से प्ले किया है, इवन कॉटनी ग्रेस सिपल जो कि पेसर है, और एलिसा पेरी और मेटलिन ब्राउन अच्छी, इनको भी अच्छा खेला है। तो मैं इसीलिए आपको बोला था कि हीली और लीजेली इनमें से एक पे आपको रिस्क लेना पड़ेगा कल अवॉइड करने का, तभी आपकी अच्छी Team बनेगी। अब ली का क्या रहेगा, अगर विकेट्स नहीं जाते हैं, अच्छे सक्सेसफुली चेज करती है Team सिडनी सिक्सर्स, तो लीजेली जल्दी अगर विकेट देती है और चेज होता है सिडनी सिक्सर्स का अच्छे से, एक भी विकेट नहीं जाता है, तो मेरे ख्याल से ली आपके लिए उतनी ज़्यादा बेनिफिशियल नहीं होगी, आप लोग फिर हीली को रख सकते हैं ना। और डैनी व्याट रखना चाहिए क्योंकि हीटर है ये, भले ही लास्ट मैच में फोर ही रन क्यों ना किए हो, रखना चाहिए। विलानी को अवॉइड कर सकते हो क्योंकि एक्लिस्टन बहुत ज़्यादा परेशान करती है, इसीलिए मैंने बोला था एक्लिस्टन मस्ट होगी और vice captain in a mega contest आप लोग जरूर बना सकते हैं। निकोला केरी, इनको भी सीवीसी नहीं करने के पीछे की वजह थी एश गार्डनर इनके अगेंस्ट में लगातार बॉलिंग करेंगी और वो इनका विकेट लेके जाएगी, तीन बार डिसमिस भी कर चुकी हैं और फिफ्टी से भी बिलो स्कोर किया है इन्होंने, तो इनके मैचअप्स को ध्यान में रखें। निकोला केरी को as a vice captain small contest में आप लोग कर सकते हैं, लेकिन मेगा कॉन्टेस्ट में मैं अवॉइड करना चाहूँगा। हीदर ग्राम मस्ट होगी, कैदिन ब्राइसे को भी रखना चाहिए आपको अपनी Team में। क्लोए ट्रेवन मस्ट होगी, भले ही मैचअप्स कितने भी अच्छे हो, ये खुद लेफ्ट आर्म स्पिन के अगेंस्ट में फंसती है और ये खुद भी लेफ्ट आर्म स्पिनर है, तो रखना चाहिए इनको, ठीक है। आ, बाकी ओवरऑल स्टेट्स भी हैं, मैं सीधा चलता हूँ अपने और टीम्स की तरफ की Team आपको कैसे जो है वो बिल्ड करनी चाहिए। देखो ये मैंने कल Team आपको बना के बताई थी, कुछ इस तरीके से टीमें मैंने आपको कंप्लीट करके बताई थी कैसे आपको Team जो बनानी है। ये खैर ये इधर यहाँ पे जो टीम्स बनती है वो एडिटेड नहीं होती है, यानी एडिट नहीं होती है, क्योंकि जो वीडियो में बनाई वही की वही Team यहाँ पे बनी हुई रहती है। अगर यहाँ पर हैनकॉक होती, ठीक है, मैंने आपको बताया था लास्ट पेज में एंडी क्लर्क, अगर मैं इसमें चेंज करता तो यहाँ पर यही हो जाता कि लिली मिल्स के प्लेस पे हैनकॉक मेरी Team में आ जाती। बाकी इस Team से आप लोग हंड्रेड परसेंट विनिंग में रह सकते थे। बट चेंजेस क्या होता है जो मैं बताता हूँ आपको Telegram पे, वही चेंजेस आपको थोड़े बहुत कर लेने चाहिए। लाइक मैंने डिवाइन को कैप्टनसी अपनी Team में दिया था, तो वैसा आप लोग कर सकते हैं अगर आप लोग Telegram चैनल पे मेरे जुड़े हुए हैं तो। ठीक है, मैं इसकी Team आपको बना के बता देता हूँ। सबसे पहले लाइनअप्स की तरफ चलते हैं। आ, मेरा अगर जो चीज़ें मैंने बताई अगर उनको फॉलो कर रहे हैं तो लाइक किसको, मॉलिस्टन हो, देखो सिलेक्शन तो ज़्यादा ही है खैर, ठीक है। कैदिन ब्राइसे से स्टार्ट करते हैं। मैं मान के चल रहा हूँ सिडनी सिक्सर्स अच्छे से चेज करेगी, तो हीली मेरी Team में आ रही है, पेरी मेरी Team में आ रही है, एच गार्डनर, सारा ब्राइजे, फिर यहाँ से एक्लिस्टन और सारे, क्योंकि बॉलिंग में मैं किसी को अवॉइड नहीं करना चाह रहा हूँ, चार इधर से चार इधर से, हीदर ग्राहम, और फिर यहाँ से कॉमी ब्रे पे रिस्क लेना पड़ेगा या फिर सिप्पल पे, सिप्पल और ब्रे। देखो ब्रे को ज़्यादा अपॉर्चुनिटी मिल रही है तो हमें क्या करना पड़ेगा, फिर रिस्क तो लेना ही पड़ेगा। तो ये एक Team बन सकती है हमारी, सेवेली को नहीं जाना है, व्याट के साथ में जाना है, ठीक है। ये हमारी एक Team बन सकती है मेगा कॉन्टेस्ट की, जो कि परसेंटेज बेस्ड वाली नहीं है, ध्यान रखना, ठीक है। इसमें देखो थर्टी टू परसेंट वाली कैदिन ब्राइज है, क्योंकि मैं मान के चल रहा हूँ एक आध विकेट तो सिडनी सिक्सर्स का चेजिंग में भी डाउन होगा, तो पावर प्ले में जो बॉलिंग कर रहे हैं उनको मैं ज़्यादा अपॉर्चुनिटी अपनी Team में दे रहा हूँ, ठीक है। ये मेरी Team है, आप लोग चाहें तो ये कर सकते हैं। क्लोए ट्रॉयन, अगर आपको लगता है नहीं एक से दो विकेट या दो से तीन विकेट ज़्यादा जा सकते हैं तो क्लोए ट्रॉयन को आप लोग अपनी Team में बैक कर सकते हैं। लेकिन मैं मान के चल रहा हूँ कि अगर एक ही विकेट गिरता है या दो विकेट गिरते हैं, उसमें से भी एक विकेट ब्राइजे को मिल गया और किसी दूसरे बॉलर को मिला तो ज़्यादा अच्छा मेरे ख्याल से उतने ज़्यादा महत्व नहीं रहेगा उस चीज़ का। तो ये मेरी Team एक बार बन रही है in a mega contest. Chasing side में कैप्टन मैं कर रहा हूँ पेरी को और वाइस कैप्टन एच गार्डनर को, निकोला केरी को इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैचअप्स ध्यान रख रहा हूँ जो गार्डनर वाला है, ठीक है। तो ये मेरा एक Team बनता है इन अ मेगा कॉन्टेस्ट, आपको इस Team के साथ में प्ले करना चाहिए। स्मॉल कॉन्टेस्ट में मैं अभी आपके लिए इसलिए Team नहीं बना रहा हूँ क्योंकि थोड़ा सा रिस्की हो जाएगा, क्योंकि अगर मैंने केरी बोल दिया यहाँ पे और आपने कल केरी के साथ में वाइस कैप्टन चले गए तो रिस्की होगा। स्मॉल कॉन्टेस्ट में भी ट्राई कीजिएगा, ये दोनों कॉम्बो ट्राई करिए, Perry captain, vice captain Gardner, और स्पेशली चेज कर रही है Team, तो मेरे ख्याल से आपको ये कॉम्बिनेशन अपनी Team में रखना चाहिए, ठीक है। ये आप लोग जो रिस्क ले सकते हैं ना वो बंदे इस Team के साथ में आ, मिनी कॉन्टेस्ट जो है वो खेल सकते हैं 25 मेंबर वाला, ठीक है। अब एक और कॉम्बिनेशन अगर हम लोग रेडी करते हैं तो वही हीली वाला, लाइक मैंने आपको बताया कि हीली को जैसे ड्रॉप किया, डेनी वैट भी हमारी Team में है, सॉरी हीली को मैंने ड्रॉप किया और यहाँ से डेनी वैट मैचअप्स, ठीक है। आ, सारा ब्राइज को लिया है, हीली को ड्रॉप किया है, एक दो तीन, फिर यहाँ से क्लोए ट्रॉयन को इंक्लूड किया। ये बैलेंस कॉम्बिनेशन बना रहा हूँ, है ना मैं।
यहाँ से एक हमारा जो बैलेंस्ड कॉम्बिनेशन रहता है उसी को हम लोग रेडी कर रहे हैं, टॉमी ब्रे, ठीक है। ये हमारी Team है एक बैलेंस कॉम्बिनेशन वाला, जो पे कोई क्लियरेंस नहीं है कि कौन जीतेगा कौन हारेगा, लेकिन जीतेगी सिडनी सिक्सर्स, उसी को ध्यान में रख के Team में हमने अगेन बनाई है। अब तीन तीन बॉलर है सामने, है ना, तो पेरी अगेन कैप्टनसी मैंने दे दिया। अब वाइस कैप्टनसी किसके साथ में जा सकते हैं, क्योंकि एक बैलेंस्ड कॉम्बिनेशन होता है तो सबकी चीज़ें हमें ध्यान में रखनी रहती हैं। तो मैंने कैप्टन अगेन पेरी को किया है, वाइस कैप्टन मैंने यहाँ से एक्लिस्टन को किया है। ये मेरी मेगा कॉन्टेस्ट की एक बैलेंस Team होती है जहां पर रिस्क है वाइस कैप्टनसी के ऊपर एक्लिस्टन की तरफ, क्योंकि हो सकता है गार्डनर एक ही विकेट पे फिनिश करे और ये दो विकेट पे फिनिश कर गई तो, तो इजीली 70 प्लस ये भी पॉइंट दिला सकती है। 70 प्लस वाइस कैप्टन किया तो 95 टू 105 के अराउंड पॉइंट ये भी दिला देंगी। तो कैप्टन वाइस कैप्टन इसको मैंने किया है। तो ये दो टीम्स हैं मेगा कॉन्टेस्ट में आप लोग लगा सकते हैं, इनके साथ में आप लोग प्ले कर सकते हैं। रिस्क किस पे लिया है, सारे प्राइजेस जिनको काफ़ी लोग अवॉइड करेंगे उनके ऊपर मैंने रिस्क लिया है, ठीक है, समझ में आ गया है। ये दो Team मेरी रहेंगी। अगर स्मॉल लीग खेलना है तो वही आप लोग क्या कर सकते हैं, इसमें चेंजेस कर लीजिएगा। केदिन ब्राइजे के प्लेस पे आप लोग एक एक्स्ट्रा बॉलर अपनी Team में मॉलिस्टर्नो को ऐड कर लीजिएगा अगर आप लोग सेफर चल रहे हैं तो, ठीक है। ये मेरी Team जो है कॉम्बिनेशन बन रहे हैं दोनों। होपफुली आप लोग फॉलो करके बेस्ट Team जो है वो क्रिएट करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.